आज के वीडियो में कुछ इंटरस्टिंग से हैक्स आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपको आने वाली बहुत सारी परिशानियों से भी बचाएंगे और आपके पैसे भी यहां पर खर्च नहीं होंगे मैंने ट्राइक किया है कि जादा से जादा हैक में चलिए बिना देरी के शुरू कर देते हैं आज के इंटरस्टिंग से वीडियो को जब हमारे credit card या debit card expire हो जाते हैं तो हम उन्हें बिल्कुल throw कर देते हैं और हमें उन्हें throw कर भी देना चाहिए लेकिन रुकिए throw करने से पहले आप इनका एक अच्छा सा use देख लीजे फिर definitely आप इन्हें throw कर सकते हैं तो जो kitchen के cabinets के जो handles होते हैं दोस्तों उनमें काफी ज्यादा गंदगी जमा हो जाती है तो आजकल में जो debit card या credit card या credit card पढ़े हो चुके हैं उन्हीं से इन सब को clean करते हूं काफी अच्छे से clean हो जाता है और आपका जो credit card या debit card या expiry हो गयते थ्रो होने से पहले उनका एक अच्छा सा use भी यहाँ पर हो जाएगा तो देखे काफी अच्छे से यहाँ पर cleaning हो जाती है तो आप भी जरू ट्राइ कीजिएगा कभी कभी time की कमी की वज़े से हम laundry नहीं लगा पाते हैं और कपड़े बहुत जादा इखटे हो जाते हैं और इखटे होने के बाद उनमें से एक गंदा सा smell आने लगता है तो आज एक जबर जस्ता है एक शेयर करने वाली हूँ जो silika gel के pouches होते हैं उनको अपने laundry basket में रख दीजे और उसके बाद आप laundry basket में अपने गंदे कपड़ों को डालिए एक हपते तक तो इन में से बिल्कुल भी smell नहीं आएगा जरू try कीजिएगा बहुत ही try and tested है के मैं भी से try कर रही हूँ और अब अगर कपड़े लगने में देरी हो जाती है तो बिल्कुल भी smell नहीं तो चलिए थोड़ा सा organization भी यहां पर कर लेते हैं तो इस तरह के hangers हर किसी के पास available होते हैं तो इस hangers को मैंने एक तरफ से कट कर लिया है और देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से गरम knife की help से मैंने यहां पर कट कर लिया था अब इसमें हम organize कर देंगे अपने जो toilet tissue papers दोत देखिए और एक जो center वाला है इसको हम यूज कर लेंगे तो यहां पर तीन अच्छे से organize हो गए हैं toilet tissue paper लेकिन यहां पर कट करने की वज़े से यह इसे अच्छे से organize नहीं कर पा रहा है तो इस पर हम वापस से लगा देंगे rubber band तो यहां से यह वापस से जॉइन हो जाएग तो यह zero cost वाला काम है जरू ड्राइ कीजिएगा घर को खुश्बुदार बनाने के लिए हैं मार्केट से different different type के air freshener आते हैं जो की काफी ज्यादा expensive होते हैं तो sometime हम उन्हें यूज भी करते हैं आज आप लोग के साथ ऐसा idea share करने वाली हूँ जो पैसे तो आपके बचाएगा ही बचाएगा लेकिन आपका घर भी उससे काफी ज्यादा महग जाएगा तो silika gel के दो pouches ले लिये थे एक glass ले लिया है छोटा वाला जो की मेरे पास ऐसे ही waste रखा हुआ था उसमें silika gel के pouches को मैंने डाल दिया है दिन उसके बाद हम इसमें add कर देंगे comforter जो की हम कपड़े wash करने के लिए भी use करते हैं और इससे बहुत ही ज्यादा अच्छी खुचबू आती है तो बस इसको आप मिला दीजिए silika gel के pouches को खोल के और उसको रख दीजे आप अपने living area में या फिर आप इसे washroom में भी रख सकते हैं आपका घर इससे बहुत ही अच्छा महग जाएगा घर में कोई भी चेरो या dining चेरो या normal चेरो जब हम उसे pull या push करते हैं तो एक बहुत ही irritating सा sound आता है और इस sound को कम करने के लिए market में बहुत सारी चीजे available हैं लेकिन हम यहाँ पे zero cost वाला काम कर रहे हैं तो मैंने ले लिया था यहाँ पे aluminium foil और aluminium foil की help से जो भी chair के lag होते हैं उनको हम cover कर देंगे अप से आपके चेर को जब आप pull या push करोगे तो बिल्कुल भी आपको एक irritating सा जो sound आता है वो नहीं आएगा जरू try कीजिएगा mixture हुआ या फिर mixture के jar हुए हम उन्हे time to time clean करते रहते हैं लेकिन इसके नीचे वाले हिस्से पे कभी भी हमारी नजर नहीं जाती है और वो बहुत जादा गंदा हो जाता है तो दोस्तों इसको भी हमें time to time बिल्कुल clean कर लेना चाहिए बहुत ही अच्छा सा है कि जो आप लो lemon तो दोनों जब react करते हैं तो जो जो भी गंदगी है वो अपने आप यहां से clean होने लगती है बहुत ही कम efforts में आप इतनी सारी गंदगी को बिल्कुल clean कर पाएंगे तो जैसे ही मैंने इसमें विनेगर डाला तो देखे विनेगर और सोड़ा इतने अच्छे से react करता है और आप इसमें कुछ brush भी यूज नहीं करेंगे तब भी बहुत सारी गंदगी यह अपने आप ही clean कर देता है तो देखे मैंने अभी आप पे कोई भी brush यूज नहीं किया है पर यह liquid का color बिल्कुल यहां पे change हो गया है तो यहां पे ले लिया है मैंने छोटा सा brush और brush की help से हम इसे बहुत ही आसान तरीके से clean कर सकते हैं बिल्कुल भी efforts नहीं है और इसको clean करने के बाद literally दोस्तों आपको यहां पे बहुत ही अच्छा result मिनने वाला है जो भी गंद की जार के पीछे वाले हिस्से में बनी हुई तो महीने में एक बार जरूर अपने मिक्षर के जार को आप इस solution से clean कर सकते हैं बरसात का सीजन हो दोस्तों या फिर ठंड का सीजन हो घर में मक्ही या मच्छर बहुत जादा आ जाते हैं तो इसके लिए भी एक permanent solution आप लोगों के साथ शेर कर रही हूँ काफी जो कि हर किसी के पास होती है तो काफी को थोड़ा सा यहां पर गरम कर लिया है किसी भी बरतन में आप उसे अच्छे से गरम कर लिजिए जब तक कि उसमें से थोड़ा सा धुआ ना निकलने लगे तो देखे यहां पर काफी काफी अच्छे से गरम हो गई है अब आप इसे अपने सारे घर में घुमा दीजिए इवनिंग के टाइम आप ये एवरी डे करेंगे तो कभी भी आपके घर में मख्या मच्छर कुछ भी नहीं आएंगे और बहुत अच्छी खुश्बू भी आपके घर में आने लगेगी चाई पीने की हैबिट्स तो हम सब में होती है 90% लोग चाई को बहुत जादा पसंद भी करते हैं लेकिन चाई बनाते समय सम्टाइम्स या तो चाई का बरतन जल जाता है या फिर थोड़ी बहुत चाई पती उसमें लग जाती है तो जब भी हम बरतन वाश करते हैं तो काफी जादा प्रॉबलम होती है तो अब से मैं क्या करती हूँ जब भी चाई बनाती हूँ तो चाई के बरतन को मैं थोड़ी देर के लिए भीगो के रग देती हूँ बिल्कुल हमें टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करना चाहिए तभी वो सबजिया अच्छी बनती है उन में से एक सबजी भिंडी अगर हम भिंडी को ध्यान से नहीं बनाएंगे तो वह बहुत स्टिकी स्टिकी बनती है और खाने में बिल्कुल भी मज़दार नहीं होती तो द ए तक वह क्या करना है जब भी आप भिंडी को वौश बाष करने के बाद जब उसे ड्राय कर रहे हैं बिल्णी को ड्राय करने के लिए आप यहां पर मायइक्रोफाइबर का क्लोथ यूज कीजे क्योंकि अगर हम cotton का cloth use करेंगे तो बहुत जल्दी गीला हो जाता है तो जब भी आप भिंडी बना रहे हो तो जब उसे dry कर रहे हो तो microfiber का ही cloth यहाँ पर use कीजिए उससे काफी अच्छे से भिंडी dry हो जाती है दोस्तो आज के वीडियो में जितने भी hack and ideas आप लोग के साथ शेयर की हैं उन में से कौन सा आइडिया आपको अच्छा लगा जरूर मेरे साथ comment section में शेयर कीजिएगा और इस तरह के वीडियो अगर आप देखना पसंद करते हैं तो चैनल को जरूर से subscribe कर लीजिएगा इस त आपकी भिंडी कभी भी स्टेकी नहीं बनेगी जरूर ट्राइग कीजिएगा बहुत ही अच्छा है कि आपकी भिंडी बहुत ही ज्यादा लाजवाब और टेस्टी बनेगी अगर आप